नमस्कार दोस्तो इस वीडियो के अंतर हम लोग यहाँ पर रिवी और अनबॉक्सिंग करेंगे गोडॉक्स का जो 80 सिंटीमेटर वाला सॉफ्ट बॉक्स आता है उसकी हम लोग यहाँ पर सारी चीज़े इसके बरे में जानेंगे इसको कैसे हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे इसमें क्या क्या चीज़े देखने को मिलती है और यहाँ पसका size कैसा है यहाँ पर वार से करता है नहीं इन सारी चीज़ों के उपर हम लोग इस वीडियो में discuss करेंगे यहाँ पर इसके bag के उपर हम लोग यहाँ पर जो Godox की branding है वो देखने को मिल जाती है यहाँ पर Godox लिखा गया है इस प्रकास है कि इसका bag हम लोगो सबसे पहले देखने को मिलता है हम लोग यहाँ पर bag की quality की बात करें तो और ओर ओल देखे bag की quality काफी ततर है ठीक है मतलब यहाँ पर जो हमारा parcel है जो हमारा product है वो damage नहीं होगा मतलब और ओर जो bag हमको इसके साथ देखने को मिला हुआ काफी बढ़िया है bag में देखे उपर की साइट यहीं हम लोग बात करें तो यहाँ पर इस प्रकास है इस ठीकी type का यहाँ पर देखे हम लोगो देखने को मिलता है यहाँ पर इसको हम लोग चिपका देते हैं इसे और यहाँ पर हम लोग उसको निकाल सकते हैं मतलब इसमें कोई भी जीप हम लोगो नहीं दी गई है जिससे हम लोग यहाँ पर इसको open करें किसी भी जीप को और यहाँ पर हमारा जो उसको बाहर निकालें तो इस प्रकासि ये बैग के अंजर आता है बड़ को Amazon के तुर पर्चेस करेंगा तो ये पुरा पैक आएगा तो उसके अंजर आप लोग ये ऐसा कैसा पैक देखने को मिलेगा तो दिखेंगे मैं आप लोग कहना चूंगा इसकी best buying link मैं आप लोग को description में दे रहो है और ऐसा हमारा कुछ soft box हम लोगों को देखने को मिलता है यह पूरा कुछ ऐसा को यूश पैक निकल कर आता है अब इसके बाद ही हम लोग इसको इसमे से बहार निकालते हैं कि इस प्रकासि को इसको बहार निकालनें तो आपको इसको यूँ open कर लेना हैं आप इसको जैसे यह open करेंगे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यह इस प्रकास्ट से यह मारों soft box है तो भी हम लोग बात करें इस soft box की यहाँ पर अंदर की quality की तो आप लोग देख सकते हैं अंदर से ये soft box कुछ ऐसा देखने को मिलता है आप लोग साइड से यहाँ पर देखेंगे कुछ ऐसी finishing देखने को मिलती है यहाँ पर Godox का logo यहाँ भी हम लोगों से एकने को मिलती है पूरा यहां पर umbrella का जैसा आप लोग इसको shape देखने को मिलता और इसके साथ ही सद्धिक यहां पर side में आप लोगो zip देखने को मिलती है softbox में आप लोग यहां पर देखेंगे यह zip आप लोग काफी साथा काम में आती है जब आप लोगी softbox को जो आपका light stand आता है वहां पर आप लोग इसको attach करते हैं तो तो वहां पर क्या था कि जो आप लोगा softbox है यहां पर आपके light stand में fix हो जाता है और ऐसा कुछ आप लोग यह दिखाई देता है अंदर से आप लोग देखेंगे तो कुछ ऐसी zip यहां पर आपको देखने को मिल देखेंगे तो दोस्तों आप लोग जब यहां पर softbox को अपने light stand में attach करेंगे तो आप लोग यह कुछ ऐसा दिखाई देता है और यहां पर लोग यहां पर बात करेंगे इसके diffuser को आपको निकालना कैसे रहता तो आप लोग सिंप्लिस को यहां पर इस प्रका से निकालना है जैसे हुसका बैग और यहां पर इस प्रकासे निकाल भी सकते हैं और यहां पर खुछ आप लोग देखरैंगे यह काफी दादा आसान है करना है इसको यहां पर एक बार लेंगे तो आप लोग खुद भी इसको ऐसे कर सकते हैं तो दिखे फाइनली आप लोगा सॉफ्ट बोक्स यहां पर लाइट स्टेंड में लगाने के बाद पूरा ऐसा देखने को मिलता आप लोग यहां पर क्लियरली सारी चीज़ा देख सकते हैं